नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका किसान बुलेटिन में और मैं पारुल यादव आपके लिए लेकर आई हूं खेती किसानी और गांव से जुड़ी कुछ बड़ी खबरें, जिनमें आज हम आपको बताएंगे कि कैसे अब किसान गेहूं बेचने के लिए खुद ही तय कर सकते हैं तारीख व मंडी। तो वहीं दूसरी तरफ haryana के गोहाना में सी एम मनोहर लाल के लिए खेतों में बनाया था हेलीपैड, लेकिन अब बर्बाद हुई फसल के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर है किसान। इसके बाद जानेंगे कि कैसे छत्तीसगढ़ के एक युवक ने corona काल में कीटनाशकों व pesticide के जरिए खुद को बनाया करोड़पति। इन सभी खबरों पर आज के किसान बुलेटिन में आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले चैनल को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। साथ ही green tv को फेसबुक पर लाइक करके इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो भी करें। तो चलिए अब बढ़ते हैं खबरों की तरफ। जहां उत्तर भारतीय राज्यों में रबी फसलों की सरकारी खरीद एक अप्रैल से शुरू की जा चुकी है, लेकिन अभी भी कई किसानों की फसल खेतों में ही खड़ी है। मौसम में नमी के चलते कई किसानों की गेहूं की फसल अभी पककर पूरी तरह से तैयार नहीं हो पाई है। ऐसे में ये खबर ऐसे किसानों के लिए काफी खास है, क्योंकि haryana सरकार ने ऐलान किया है कि पहले वो जिन किसानों की फसल तैयार है उनसे खरीदी करेगी, उसके बाद जिन किसानों ने पंजीयन नहीं कराया या उन्हें बाद का टोकन मिला है वो किसान अपनी इच्छा से फसल खरीदी के लिए तारीख तय कर सकते हैं। हालांकि जिन किसानों को गेहूं पहले बेचना है वो भी ई खरीदी पोर्टल पर जाकर अपना गेहूं बेचने के लिए तारीख खुद तय कर सकते हैं। खास बात यह है कि haryana सरकार द्वारा सभी किसानों के लिए मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल खोल दिया गया है, जिसके चलते जिन किसानों ने अभी तक अपना पंजीकरण नहीं कराया है वो पंजीयन कर अपनी फसल को बेचने की तारीख तय कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए किसान सबसे पहले haryana सरकार के पोर्टल ई खरीद dot Haryana dot G O V dot in पर जाएं, वहां Set Schedule पर क्लिक करें। इसके बाद नीचे पहले बॉक्स में दिए Farmer Schedule Number पर जाकर क्लिक करके सारी जानकारी भरें और किसान अपने अनुसार फसल खरीदी की तारीख व समय तय कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसान के पास गेट पास नहीं है तो किसान को ई खरीद dot Haryana dot G O V dot in पर जाकर Farmer Record Search पर जाकर क्लिक करना होगा, जिसके बाद फार्मर गेट पास आईडी पर जाकर क्लिक करें और विवरण भरकर किसान अपना गेट पास ले सकते हैं। खास बात यह है कि इस बार सरकार द्वारा किसानों को रबी फसलों का भुगतान बहत्तर घंटों के भीतर करने का ऐलान किया गया है। अगर ऐसा नहीं होता है तो किसानों को सरकार द्वारा नौ प्रतिशत ब्याज के साथ भुगतान किया जाएगा। हाल ही में haryana के सी एम manohar lal khattar रोहतक में किसी सामाजिक कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे थे, लेकिन कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों ने सी एम को कार्यक्रम में नहीं पहुंचने दिया।
इस दौरान जहां पुलिस द्वारा किसानों पर लाठीचार्ज किया गया, तो वहीं पुलिस व किसानों के बीच झड़प भी हुई। इसमें कई लोग भी घायल हुए। लेकिन इस बीच गोहाना के एक किसान के लिए समस्या खड़ी हो गई है। दरअसल गोहाना के गांव आंवली में एक किसान के खेतों में सी एम के दौरे के लिए हेलीपैड बना दिया गया, लेकिन अब किसानों के विरोध के चलते उनके यहां आने का कार्यक्रम रद्द हो चुका है। और तो और हेलीपैड बनाने से बर्बाद हुई किसान की फसल का ना तो उसे कोई मुआवजा दिया गया है और ना ही इसे बनाने से पहले किसान की सहमति ली गई थी। ऐसे में परेशान किसान का कहना है कि उसने जमीन पट्टे पर लेकर गेहूं की बुआई की थी और ये बात उसने हेलीपैड अधिकारियों को भी बताई थी, लेकिन उस समय उन्होंने कहा कि तुम्हारा जो भी नुकसान होगा उसकी भरपाई की जाएगी। अब ऐसे में कार्यक्रम रद्द होने के बाद किसान लगातार अधिकारियों के पास चक्कर काट रहा है, लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं की जा रही है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय का एक पी एच डी छात्र corona काल में खुद को करोड़पति बनाकर चर्चा का विषय बन चुका है। आपको बता दें कि विकास लूनावत ने बीते साल लगे लॉकडाउन में सबसे पहले एग्रोकेमिकल यानी कि कृषि रसायन और pesticide यानी कीटनाशक उत्पादक कंपनियों से बातचीत की और फिर खुद की सिविक्स क्रॉप साइंस नाम की एक कंपनी खोली। अपने इस काम में जिले के कई युवाओं और डीलरों को भी जोड़ा और खास तौर पर डीलरों के जरिए छह महीने के अंदर ही आसपास के कई राज्यों में निर्मित अच्छी गुणवत्ता के कीटनाशक उन्होंने अपने प्रदेश के किसानों तक पहुंचाने का काम किया, जिससे जहां एक तरफ हजारों किसानों को फायदा हुआ तो वहीं इससे विकास का छह महीने का टर्नओवर भी डेढ़ करोड़ को पार कर गया। विकास के इस टर्नओवर के पीछे इंटरनेट मीडिया का भी काफी योगदान है। उन्होंने जमकर सोशल मीडिया के जरिए अपनी कंपनी का प्रचार प्रसार किया। जानकारी के लिए आपको बता दें कि विकास मूल रूप से मध्य प्रदेश के बालाघाट के रहने वाले हैं और कृषि अर्थशास्त्र विभाग में पी एच डी कर रहे हैं। उनके स्टार्टअप में जहां विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने उनकी काफी मदद की, तो वहीं विकास ने खुद भी काफी मेहनत व रिसर्च करने के बाद इस बारे में विकास का कहना है कि छत्तीसगढ़ में कई ऐसे किसान हैं जिन्हें रासायनिक कंपनियों की जानकारी नहीं है। वो घटिया किस्म के कीटनाशक व खादों का इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन इससे उनकी फसलों को काफी नुकसान पहुंचता है। ऐसे में किसानों को इस नुकसान से बचाने के लिए विकास ने शिविक्स क्रॉप साइंस को शुरू किया। आज के वक्त में स्टार्टअप के जरिए विकास खुद तो कमाई कर ही रहे हैं, साथ ही उनके पास ऑर्डर लाने वाले युवाओं को भी कमीशन के जरिए फायदा पहुंचा रहे हैं। तो दोस्तों, आज के किसान बुलेटिन की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
अगर आप चाहते हैं कि green tv इसी तरह से किसानों को सशक्त करने के लिए कार्य करता रहे तो आप भी इसमें अपना सहयोग दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिए गए लिंक पर क्लिक करें, पेटीएम करें, एन ई एफ टी और क्रेडिट कार्ड के जरिए भी आप हमें सहयोग दे सकते हैं। अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर एफ बी पर देख रहे हैं तो इसे लाइक करें और शेयर करें।